बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। श्री परमहंस अद्वैत मत श्री ग्रंथ। श्री श्री एक सौ आठ श्री चतुर्थ पातशाह जी का जीवन प्रवचन सात। जीव आत्मा कुल मालिक का अंश है। अंश को यदि अपने मालिक से जिसका कि वह अंश है मिलने की सच्ची लगन हो तो उसका मालिक से मिल जाना कुछ कठिन नहीं। इसमें संदेह नहीं कि अंश रूप जीव अपने मालिक से बिछड़ा हुआ होने से पृथक है, किंतु अपने कुल से तो भिन्न नहीं है। इसमें भी अपने कुल अर्थात परमात्मा के समस्त गुण तक शक्तियाँ विद्यमान है तथा जब अंश परमात्मा से मिल जाएगा तो वही शक्ति इसमें भी प्रकट होगी। जीव परमात्मा का अंश होने से चेतन निर्मल और अविनाशी भी है, परंतु परमात्मा की सत्ता एवं शक्ति इसमें तभी प्रकट होगी जब ये परमात्मा से मिलने की लगन रखेगा, विधि पूर्वक पुरुषार्थ करेगा। जल की एक बूंद सागर से यदि पृथक है तो उस समय बूंद मलिन, शीतल, गर्म आदि रूप में होती है, उसकी सत्ता शक्ति ना होने के तुल्य है। परंतु जब वही बूंद अपने भंडार अर्थात सागर से मिलकर उसमें समाहित हो जाती है तो वह सागर रूप हो जाती है। इस प्रकार जीव रूपी सुरती जो मालिक रूप से शब्द से बिछड़ी हुई है तथा बिछड़कर चिरकाल से संसार के बंधन में पड़ी क्लेशग्रस्त हो रही है, वह यदि शब्द से मिल जाती है तो इसकी शक्ति अनंत और अपार हो जाए। फिर तो वह सदा सर्वदा के लिए दुख कलेश के से ऊपर उठकर मुक्त हो जाए। सुरती में चेतन सत्ता एवं आनंद का अस्तित्व तो है, परंतु जब तक ये शब्द से ना मिले इसमें सत्ता शक्ति नहीं आ सकती। तनिक सुरती को पिंड देश से हटाकर ब्रह्मांड में ले जाकर देखे तो मालूम होता है कि वहां पहुंचकर कितना अपूर्व आनंद एवं अनंत शक्ति सुरती को प्राप्त हो रही है। यही काम करना है कि सुरती को पिंड देश से निकाल कर ब्रह्मांड में पहुंचाना है। जहां पिंड और ब्रह्मांड की सीमाएं मिलती हैं, इसमें आगे एक नाका है जिसे बंक नाका कहते हैं। सुरती को इस नाके से पार करना है। इस नाके को पार किए बिना सुरती ब्रह्मांड में नहीं पहुंच सकती, ना ही वहां के परम आनंद का रसपान कर सकती है। ये नाका अति सूक्ष्म है तथा इसी को पार कर सकना कठिन है। अभ्यासी सतगुरु के ध्यान के सहारे इसे पार कर सकता है, क्योंकि सुरती को इस नाके से पार करने के लिए सूक्ष्म बनना पड़ता है, अर्थात संसार के संपूर्ण लाग लपेट से रहित करना होता है। जब तक सुरती के साथ स्थूल माया की सामग्री शामिल है, सुरती में सूक्ष्मता नहीं आ सकती अथवा ये सूक्ष्म नहीं बन सकती। सूक्ष्म हुए बिना सुरती नाके को पार नहीं कर सकती। मुक्ति दोबारा साकारा, राई दसवें भाई, मन तो मैलिग होई रहो, निक से कोई विधि जाए। श्री कबीर साहब जी का कथन है कि मुक्ति का द्वारा अर्थात ब्रह्मांड देश में प्रवेश पाने का नाका तो अति सकरणी है। वह राई के दाने के दसवें अंश से भी अधिक अधिक सूक्ष्म है, परंतु मन को हाथी के समान स्थूल हो रहा है। ऐसी अवस्था में ये उस नाके में क्यों कर निकल सकेगा? माया ममता की आसक्त एवं बंधन ने ही सुरती को स्थूल बना रखा है। सुरती अथवा मन हाथी के समान स्थूल होने का यही अभिप्राय है। जब तक सुरती जगत के बंधनों तथा विषय विकारों आसक्ति को मुक्त न होगी, ये सूक्ष्म न बन सकेगी तथा इसकी वर्तमान स्थूल अवस्था में उस नाके को पार कर सकना बहुत कठिन है। विचार करो कि जो शक्ति सूक्ष्म पदार्थों में होती है, वह स्थूल पदार्थ कहाँ से होती है। जिस प्रकार पृथ्वी के गर्म से तेल निकाला जाता है, सर्वप्रथम वह स्थूल अथवा मलिन रूप में होता है। स्थूल धातुओं की मिलावट के कारण गाढ़े और काले उस तेल में अति साधारण क्षमता होती है तथा ये वह साधारण कार्यों में प्रयोग लाया जाता है। तब उसे शुद्ध करते हैं, उसे वह क्रूड ऑयल के रूप धारण करता है। इसकी क्षमता काले तेल की अपेक्षा अधिक होती है तथा विभिन्न इंजनों में उसका प्रयोग किया जाता है। तदुपरांत और भी शुद्ध किए जाए से हाई स्पीड डीजल बनता है, तब उसकी क्षमता और भी बढ़ जाती है तथा वह और भी अधिक उपयोगी सिद्ध होता है। और भी शुद्ध होने पर घासलेट अथवा मिट्टी का तेल बनता है। ये और भी अधिक सूक्ष्म अथवा अधिक उपयोगी होता है। पुण्य शुद्ध करने से उसमें पावरहीन पेट्रोल आदि बनते हैं, जो अपेक्षा मात्र रूप से अधिक क्षमता रखते, रखने वाला तथा अधिक उपयोगी है। इनकी सहायता से गाड़ियां मोटरें चलती हैं। आगे चलकर पुण्य इसमें वायु यान का ईंधन बनता है और भी अधिक शक्ति रखने वाला है। अर्थात तेल को जितना अधिक परिशुद्ध एवं सूक्ष्मतर बनाया गया, वह इतना ही अधिक शक्तिशाली उपयोगी होता है। इस प्रकार सुरती जब तक मलिन माया में लिप्त एवं स्थूल है, इसमें नाम मात्र भी सत्ता, शक्ति एवं आनंद नहीं होता।
इसको सूक्ष्म बनाना है और नाम के अभ्यास से इसको सुरती को सूक्ष्म कर सकते हैं। मिट्टी के साथ मिलकर शुद्ध जल भी कीचड़ का रूप धारण करता है तथा ये उसका मलिन एवं स्थूल रूप कहलाता है। इस रूप में उसका मूल्य और महत्व कुछ भी नहीं रहता। वे वही जल सूक्ष्म होकर भाष, भाप बनकर अथवा भाप का रूप धारण करता है, तब उसकी शक्ति एवं उसका मूल्य बहुत बढ़ जाता है। इस प्रकार जब तक सुरती स्थूल रूप में अर्थात काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार विकारों में मैली रहती है तो इसका कोई मूल्य नहीं होता। ऐसी अवस्था में काम नहीं बनेगा। अब इसे इन समस्त मलिनताओं से रहित अर्थात शुद्ध करके सूक्ष्म रूप बना देना तथा बंक नाल के सूक्ष्म नाके से गुजार कर ब्रह्मांड में पहुंचाना, ये काम जब तक नहीं किया, यूँ समझो कि जीवन का पूरा लाभ नहीं उठाया। सुरती जब तक स्थूल रूप में है, तब तक चाहे कोई विद्वान हो, गुणी हो, धनवान हो, बलवान हो, वह आत्म आनंद तथा आत्म शक्ति से वंचित रहेगा। सब प्रकार की भौतिक समर्थ उपलब्ध होते हुए भी निर्बल तथा दीन बना रहेगा। इसीलिए सुरती को पिंड देश संबंधी सब प्रकार की आसक्ति से रहित करना तथा बंधनों से मुक्त करना, पिंड देश से ब्रह्मांड देश में ले जाना, अपना देश अनामी लोक है, वहां पहुंचकर ही वास्तविक आनंद मिलेगा। गुरुमुखो, श्री गुरु महाराज जी अपने इन वचनों में समझा रहे हैं कि पिंड और ब्रह्मांड देश, पिंड देश कहते हैं हमारी आँखों से नीचे का भाग जो शरीर में है, क्योंकि जब सुरती, जो हमारी कॉन्शियसनेस जिसको कहा जाता है, सुरती इन इंद्रियों में फंसी रहती, खान पान में फंसी रहती है, तो वो पिंड देश में है। लेकिन जब हम भजन अभ्यास करते हैं, तीसरी आँख पर ध्यान देते हैं, इससे ऊपर जब जाने लगती है तो उसको ब्रह्मांड देश कहते हैं। ब्रह्मांड देश से जाती जाती एक स्थान आता है जिसको नाका कहा जाता है। इस नाके पर जब पहुंचते हैं तो हमारी जो सुरती है, जो हमारी कॉन्शियसनेस है, उसको इतना सूक्ष्म होना पड़ता है, इतना स्थिर होना पड़ता है कि जैसे एक राई के छोटे दाने से भी उसका दसवां हिस्सा, मीन्स जैसे सुई में हम धागा डालते हैं तो सुई का जो नोक होती है वो कितनी बारीक होती है।
तो इसी तरह हमारा जो वो नाका है, वहाँ पे सुरती बहुत सूक्ष्म रूप में जाकर ही जा सकती है, उस नाके से निकल सकती है। अगर अंदर की मंजिलें हमें देखनी है तो हमें अपनी सुरती को, सुरती मीन्स जो हमारे विचार इधर उधर घूमते रहते हैं, उनको एकाग्र करना है। एकाग्र कर कर अपने श्वासों पर ही लेके आना है। जब हम इन श्वासों पर एकाग्रता चित्त बढ़ाएँगे तो आप फील करेंगे कि जो हमारा ध्यान है वो सेंटर में होता जाता है। और जब सेंटर में होता जाता है, वो हमारा ध्यान ऊपर की तरफ जाएगा और धीरे धीरे इनमें विचार कम होते जाएँगे। जैसे जैसे विचार कम होते जाएँगे, हमारी जो सुरती है वो सूक्ष्म से सूक्ष्म होती जाएगी। एक धागा जैसे सुई से निकलता है, उसी तरह ये हमारी जो सुरती है, हमारी कॉन्शियसनेस है, उस नाके से निकलकर अंदर की तरफ जाएगी। जब हम अंदर की तरफ जाएँगे तो हम अपने अंदर के विचारों को देखेंगे, अंदर की लाइट को देखेंगे, अंदर की उस सब नज़ारों को देखेंगे जिसको देखने से हम परम आनंद से जुड़ जाते हैं। श्री गुरु महाराज जी समझा रहे हैं कि हम उस परमात्मा का अंश हैं, हमारे अंदर वो सारी ताकतें हैं, वो सारी चीजें हैं जो एक परमात्मा में है। क्योंकि जो समुद्र है उसकी एक बूंद को लेकर ही एक्सपेरिमेंट किया जाता है कि इसमें क्या है। जब साइंटिस्ट लोग ब्लड टेस्ट करते हैं, आपकी शरीर से ब्लड निकालते हैं, वो सिर्फ एक बूंद ब्लड को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर टेस्ट करते हैं कि इसमें क्या है, आ, क्या बीमारी है, क्या नहीं है, सिर्फ एक बूंद से पता चलती है। इसी तरह से श्री गुरु महाराज जी समझाते हैं कि हमें, हमारे अंदर हम वो बूंद हैं, जो हमारी आत्मा है वो एक बूंद है, परमात्मा पूरा समुंदर है। उस परमात्मा के हम अंश हैं एक बूंद। हमारे अंदर वो सब ताकतें हैं जो उस परमात्मा में है, लेकिन हम जब दुनियावी चीजों में भटक रहे हैं, हम अपनी ताकत को भूल चुके हैं। और हम जब सतगुरु की शरण में आते हैं, अपनी ताकत को पहचानने का गुण हमें सतगुरु की शरण में जाकर मिलता है। जैसे एक बूंद ब्लड टेस्ट में जाता है तो सब चीज पता चल जाता है कि इसमें कि, इसका ब्लड किस तरह से काम कर रहा है, इसके ब्लड में इम्यून सिस्टम क्या काम कर रहा है, इसके ब्लड में सेल्स कैसे हैं, ऑल दैट इंफॉर्मेशन कि ब्लड शुगर लेवल क्या है, सब उसमें पता चल जाता है। आपको पूरा ब्लड नहीं निकालना पड़ता। इसी तरह से एक बूंद ब्लड में हम पूरे गुण अगुण देख लेते हैं कि हमारे शरीर अंदर ये ब्लड की क्या परिस्थिति है। इसी तरह से हमारे श्री गुरु महाराज जी हमें समझा रहे हैं कि हम उस आत्मा के अंश को, परमात्मा के अंश को, आत्मा को पहचाने, इसकी ताकत को जाने, क्योंकि इस ताकत, इसमें वही ताकत है जो उस परमात्मा की है। तो अपनी ताकत को पहचानो, इस सुख दुख में नहीं उलझे रहो, इस सुख दुख से कहीं ऊपर उठ जाओ, सिर्फ और सिर्फ समझो कैसे। जब हम उस परमात्मा के नाम के साथ जुड़कर अंदर की तरफ उतर जाएँगे, उस ब्रह्मांड देश की यात्रा शुरू कर देंगे। जैसे जैसे उस ब्रह्मांड की यात्रा शुरू करेंगे, हम उस आनंद के साथ जुड़ते जाएँगे, गहरा जुड़ते जाएँगे और इस सुख दुख से बहुत ऊपर उठ जाएँगे। तो गुरुमुखो, श्री गुरु महाराज जी हमारे लिए कितना कष्ट उठाकर हमें इन बातों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हमें अपना ध्यान अपने सतगुरु के चरणों में एकाग्र करना है ताकि हम अपने सुख दुख से ऊपर उठ सकें। श्री गुरु महाराज जी कष्ट उठाते हैं, वो भजन करने के लिए हमें कहते हैं, लेकिन भजन करने का लाभ किसको है? हमें है, उनको कोई लाभ नहीं है। वो तो अपना कार्य कर रहे हैं कि परमात्मा से जोड़ने का हमें रास्ता दिखा रहे हैं। तो गुरुमुखो, इस गहराई को समझो और अपनी सुरती को एकाग्र करके ब्रह्मांड की देश की तरफ लेके जाओ, जिससे हम उस परम आनंद से जुड़ सकें। बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय।